वेलकम टू विद्याले स्टेडी पॉइंट आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे क्लास 11 का न्यू स्लिवस क्या होने वाला है और आज की इस वीडियो में हम न्यू स्लिवस जो डिसकस करेंगे यह आपका जोगरफी सब्जेक्ट का होगा आजकी इस वीडियो में जिससे आप geography को भूगोल भी कहते इसका हम syllabus discuss करेंगे यह syllabus आपका 2024 और 25 की session का होने वाला है और इसके अंदर भी यह आपका final का जो exam होता है final का उसका हम syllabus discuss कर रहे हैं जो आपका लगबग फरवरी मार्च में इस टाइम पर आपका final का exam होता है तो उससे related आपका यह syllabus है आज की इस वीडियो में हम cover करेंगे final और इसके बाद हम जल्दी ही mid term का भी syllabus discuss कर लेंगे जिसका exam जो है लगबग September, October में होता है आज की इस वीडियो पर हम focus करते हैं जिसके अंदर आज हम syllabus जो discuss करेंगे यह final exams का होगा चलिए आगे बढ़ते हम syllabus की तरफ and syllabus में आगे बढ़ने से पहले अगर आपका syllabus से लेकर या आपका कोई भी study को लेकर कोई doubt रहता तो आप मुझसे instagram पर connect कर सकते हैं यह मेरी instagram id है krishnasahani08 करके आपका कोई भी doubt हो आप मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हैं साथ ही साथ आप हमारे telegram channel को भी join कर सकते हैं जो class 11 के लिए बना गया है नाम अगर आप यह search करेंगे vsp class 11 group तो यह आपको telegram पर channel मिल जागा आप वहाँ join कर सकते हैं जो भी important update देने होते हैं हम वहाँ पर provide करवाते हैं चलिए syllabus की तरफ बढ़ते हैं जब हम geography की बात करते हैं यह भूगोल की बात करते हैं तो class 11 के अंदर दो किताबे रहती है भूगोल की एक का नाम है भौतिक भूगोल के मूल सिधान दूसरी जो किताब है वो है भारत भौतिक परियावरन यह दो किताबे है आपकी जो class 11 में आपको पढ़नी होती है काफी ज़्यादा बच्चों को पता नहीं होगा बूग किताबों के बारे में क्योंकि आप class 10 से 11 में आए है तो सबसे पहले यह दिखाना जरूरी था कि आपकी कौन-कौन सी बुक्स है चलिए यह दो किताबे आपको पढ़नी है इसके अलाबा एक और बुक रहती हो प्राक्टिकल की तो वो भी हम आगे डिसकस करेंगे चलिए इन दोनों बुको को हम सबसे पहले आप इसे एक बार इंग्लिस मीडियम में भी देख लेते हैं Fundamental of Physical Geography यह इंग्लिस मीडियम की किताब है जो मैंने आपको हिंदी मीडियम में बत दिखाया और इसके अगर हम chapters को देखे कौन-कौन से chapter आपके पूछे जाएंगे एक्जाम में और एक चीज और आपको मैं पहले ही clear कर देता हूँ कि यह किताब है new है new का मतलब है कि 2024 हो गया और 25 इस session के लिए किताब है इस से पहले कि अगर आप किताबे देखेंगे market में अगर आप खरीते तो वो आपको क्या है old slavers के according वो किताबे मिलेगी तो कोशिस करना आपको new session के according आपको किताब लेनी है अगर आपके पास old किताब है क्योंकि old किताब के अंदर आपके chapters ज्यादा दिये होंगे जो chapter cut गए है वो chapter भी आपको वहाँ पे दिखेंगे तो मैं old वाली जो किताब होगी न वो मैं आपको last में दिखा दूँगा कि आपके कौन-कौन से chapter अगर ऐसे भी बच्चे होंगे जिनके पास old book होगी तो उनके लिए भी मैं आपको आगे बता दूँगा बाकी ये किताब आप कुछ इस तरह से देख रहे होंगे और इसके अंदर आपको total 14 chapters देख रहे होंगे यहाँ पे कुछ इस तरह से अगर हम देखे इकाई 1 जिसका नाम है भुगोल एक विशे की रूप में इसके अंदर देखें हम ये आपका unit 1 है इसके अंदर पहला चप्टर है भुगोल एक विशे की रूप में पिर्थवी जो आपका unit 2 है इसके अंदर दूसरा चप्टर है पिर्थवी की उत्पत्तिय विकास पिर्थवी की आंत्रिक संदचना महा सागरो और महा दिरिपो का वितरन ये आपका 3 और 4 चप्टर है फिफ्थ की तरफ आए भुगोल आकर्तिक प्रक्रियाय हो गई छटा चप्टर हो गया भुगोल आकर्तिक तथा उनका विकास साथवा चप्टर देखे वायू मंडल का संधन तथा संदचना आठवा चप्टर है सोर विकीरन ओसमा संतुलन एवतापमान के बारे में आप प अंचलन और लास्ट जो आपका चप्टर है वह है जे विविटा एव संदक्षन यह आपका चोदवा चप्टर है तो यह आपको जो इस किताब है बहुत तिक भुगोल के जो मूल सिधानत वाली जो किताब है इसके अंदर आपको यह 14 चप्टर पढ़ने होंगे आई होप आप समझ गया होंगे इससे पहले इस किताब के अंदर 16 चप्टर हुआ करते थे दो चप्टर जो है वो कट गए है तो मैं बोला जैसा कि आपको ओल्ड वाली बुक के अंदर वो बता दूँगा कौन-कौन से दो चप्टर आपके कट गए है चलिए यह तो आपने देख लिया आगे की तरफ चले हम तो इसके अंदर हम यह भी डिस्कस कर लेते कि कौन सा चप्टर कितने नंबर का आपका पूछा जागा इसके अंदर चप् इसके अंदर जो है इसके अंदर चैप्टर के नेम कुछ इस तरह से आपको दिखाय हुए है यहां पर यूनिट देख सकते जो आपका पहला यूनिट है जिसके अंदर जो है जो गर्फी एゃ डिसीप्लीन यह आपका चैप्टर का नाम है यह तीन नंबर का आपका जो है इस चैप्टर से कौश्ण पूछा जाएगा माक्स वेटेज यहां पे लिखा हुआ है आप इसे पढ़ सकते ऐसे unit 2 की तरफ आए पिर्थवी की तरफ जो आपका unit 2 है तो इसके अंदर आपका दूसरा चप्टर तीसरा और चोथा चप्टर है यानि 3 चप्टर टोटल इनको मिलाकर जो है 9 नंबर का आपका इससे पूछा जाएगा unit 3 की तरफ आए यहां पे जो अगर हम देखे landforms है और इसके अंदर 2 चप्टर है एक आपका पाँचवा और 6 चप्टर है इसको दोनों को मिलाके 6 नंबर की questions आपसे पूछे जाएगे unit 4 की तरफ आएगे तो climate है unit 4 का नाम और इसके अंदर 7 चप्टर 8 चप्टर आगे की तरफ बढ़े 7 आठवे के बाद अगर हम देखे तो इसके अंदर है 9 चप्टर 10 और 11 जो unit आपका 4 है यह 8 नंबर का इससे question पूछा जाएगा unit 5 की तरफ आए इसका नाम है water और अगर हम देखे इसमें 12 और 13 चप्टर दोनों मिलाके 4 नंबर का question पूछा जाएगा and कुछ इस तरह से चोधवा है इसके अंदर इन्होंने map के बारे में बताया है कि last में आपका 5 नंबर का map पूछा जाएगा अगर आप देखे तो आपकी एक पहली book है वो 35 नंबर का इससे question पूछा जाएगा क्योंकि geography का जो pattern रहता है दूसरे paper के according थोड़ा अलग रहता है number wise अगर हम देखे तो paper वो 70 नंबर का होता है जिसमें से 35 नंबर तो आपकी एक book हो गए 35 नंबर आपका दूसरा book हो गया यानि 70 नंबर का तो आपका जो है अगर आप देखेंगे कि unit wise इन्होंने बता रखा है इसलिए मैंने unit wise आपको बताया है chapter wise नहीं बताया है उन्होंने number की कितने number के कौन सा chapter है लेकिन हाँ unit wise जरूर बता दिया है तो आई hope कि आपको समझ आ गया होगा पहली book के बारे में चलिए अब हम बढ़तें दूसरी किताब की तरफ जिसका नाम है भारत भौतिक परियावरन इसके अगर आप chapters देख रहे हो तो इसके अंदर total आपको 6 chapters देख रहे है ओल्ड वाली book देखे तो उसके अंदर 7 chapter हुआ करते थे एक chapter इसमें से भी कट गया है तो अगर हम इस book को देखे तो इसके अंदर भारत और इस्तिति के बारे में पहला chapter आपका दूसरा है सनरचना तथा भू आकरतिक विज्ञान तीसरा आप वहात तंत्र चोथा चप्टर है जलवायू पांच भा है प्राकरतिक बनास्पति और छटा प्राकरतिक संकट एव आपता है यह आपके chapters रहेंगे इस वाली केताब के अंदर आए इसको भी देख लेते हम unit wise इन्होंने जो है numbers भी बता हुए कितने number का कौन सा chapter है या unit है तो अगर आप chapter 1 देखें इंडिया लोकेशन यानि भारत इस्तिति यह वाला जो chapter आपका 5 number का पूछा जाएगा आगे की तरफ आए हम unit 2 की तरफ तो unit 2 जो है आपका 13 number का है chapter number 2 and chapter number 3 मिला कर unit number 3 की तरफ आए हम तो इसके अ 5 number का तो कुछ इस तरह से यह 35 number का यह वाला आपका book हो जाएगा जैसा आपको मैंने बताया एक book 35 number का पूछा जाएगा एक और दूसरी book 35 number का दोनों मिला के 70 number के आपके questions रहेंगे book से बाकी आगे की तरफ अगर हम चले old book की तरफ में आपको दिखा हूँ तो यहाँ पे आ आपका chapter नहीं है मैं अगर आपको new वाली book में दिखाऊं तो अगर आपका पंदरवा chapter दिया हुआ था आपका एक बार मैं लेके आपको new book की तरफ जाता हूँ हाँ यहाँ पे आप देखेंगे तो पिर्तवी पर जो जीवन है यह 15 chapter हुआ करता था वो इसके अंदर कट गया है बाकी अगर हम देखें और कौन से chapter नहीं आ रहे आपके तो एक बार आगे चलते हैं और new वाली book के अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपका खनीज और cell जो आपका पांचवा chapter यह कट गया है ठीक है तो आपके दो chapters यह कटे हुए इस वाली book में अगर आपके पास old book है तो आपको ध्यान देना है कि आपको यह दोनों chapters नहीं पढ़ने है एक तो पांचवा chapter और एक पंद्रवा chapter चलिए आगे की तरफ चले हम तो कुछ topic भी आपके कटे होंगे old वाली book जिन बच्चों के पास है तो उसको यह भी problem होगी कि उसके topic भी रहेंगे पुरा हटा दिया गया है आप इससे देख सकते क्योंकि यह पहले के syllabus 2000 अगर हम 23 और 24 की बात करें उसके इंदर भी सेम यही था इसमें आपको नहीं पढ़ना था चलिए आगे की तरफ आए चप्टर नंबर दूसरा आपका पिर्तवी की उत्पत्ति विकास इसके अंदर भी कुछ अधिकेंदर का पता लगा ना यह वाला कटा हुआ है भू आकर्तिक जो है यह आप देख सकते हैं इसके अंदर यह आपका यूनिट दे रखा है इसके अंदर अगर हम चप्टर देखें पांच बार जैसा मैंने आपको बताए कि यह पूरी तरह से हटा दिया गया है और अगर आपके पास new book है तो आपको कोई problem नहीं होगी चलिए इसके अंदर भी एक बार हम देख लेते देखें मैं आपको old book दिखा हूँ आपको भारत भौतिक परियावरन वाली तो इसके अंदर 7 chapter थे मैंने जिससे आपको बताए कि आप यह 6 हो चुके लेगिन पहले यह 7 ह 6 जिसका नाम मृदा है यह वाला chapter कट गया है और इसके अंदर भी अगर हम topics देखें कौन-कौन से topics इसके कटे होंगे आपके अगर आपके पास old book है तो यह problem आपके सामने आएगी तो यह topics आपको नहीं पढ़ने होंगे संरचना तता भो आकरतिक विज्ञान में यह आपके topic होंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं दूसरा chapter देखें आप वह तंत्र तो यह आपको इसके अंदर यह topics नहीं पढ़ने है आप यहाँ screenshot ले सकते है या आप हमारे telegram channel में join हो जाएंगे तो वहाँ पर मैं यह PDF form में आपको provide करवा दूँगा आगे आए हम chapter number 3 की तरफ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे page number भी लिखे हो तो इससे भी आप देख सकते हैं बाकी यह topic आपके कटे हुए है आगे की तरफ आए chapter number 4 है प्राकरतिक वनस्पति तो इसमें भी आपके यह कटे हुए आप इन topics को देख सकते हैं मृद्दा जैसा कि मैंने आपको बताया पूर तरह से इने भी हटा दिया गया है तो आई होप कि आपको समझ आ गया होगा मैंने आपको old और new book दोनों ही दिखाई है जिन बच्चों के पास new book रहेगी उनको कोई problem face नहीं करनी पड़ेगी पहली वाली book होगी उसके अंदर 14 chapter और दूसरे वाले में 6 chapter इनको आपको पढ़ दोने हैं and topics भी आपको देखना पड़ेगा तो अगर जिन बच्चों ने अभी तक किताबे नहीं खरीदिये focus करना या देखना आपकी नई book ही आप खरीदे new edition की वह आपके लिए सही रहेगी बाकी यह था आपका अपको समझ आ गया होगा and कोई भी doubt रहता आपका तो आप उससे instagram पे भी पूछ सकते and हाँ एक चीज और आपकी रह गई है इसके अंदर वो रह गया आपका कि 30 नंबर कहा गए तो 30 नंबर में जो आपका वो practical होता है अगर आप practical वाली book देखेंगे आपको market में मिल जाएगी तो practical होता है आपका वाइबा होता है उसके अंदर तो ब 100 नंबर का यह paper बनता है I hope कि आप समझ गया होंगे यह था आज का वीडियो syllabus का बाकी आपका कोई भी doubt रहता है तो आप मुझसे instagram पे पूछ सकते है मेरे instagram id है आप सभी के सामने krishnasahani08 करके कोई भी doubt हो तो आप मुझसे यहाँ पे पूछ सकते है साथी साथ अगर आप इसक PDF form लेना चाहेंगे जो मैंने आपको ppt दिखाई है अगर आप इसे download करना चाहते तो हमारे vsp class 11th group में join कर सकते वहाँ पे यह PDF form में आपको जल्दी provide करवा दिया जाएगा बाकी यह था आज का है वीडियो वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताना वीडियो अच्छा लगा आपको तो वीडियो को जरूर लाइक किया करें share किया करें अपने दोस्तों में and comment करके बताइए कि slayvus में आपको कोई problem तो नहीं है geography का and इससे भी पहले हमने other subject जैसे की polity history आपका हो गया Hindi English हो गया इन सभी के हमने slayvus final के final जो आपका exam होता है final का slayvus साथ ही हमने mid term का slay slayvus भी provide करवा रखा है जिसका अगर हम final की बात करें तो फरवरी March के अंदर जो है जिनका exam होता है and mid term का September October में exam होता है तो इन दोनों ही type के हमने slayvus करवा दिये है अब वहाँ playlist वाले section में जाकर देख सकते है channel के playlist में बाकी यह था आज का वीडियो वीडियो अच्छा ल लेना है इससे हम जब भी कोई नई वीडियो डालेंगे तो आप तक notification पहुंच जाए करेगी बाकी यही ताज का वीडियो चलिए मिलता हूं आपसे अगली और exciting वीडियो में जब तक के लिए जय हिंद जय भारत वंदे मातरम